Yumna Zaidi पर तनकीद, Nadia Afgan का नया बयान जारी। पाकिस्तानी अदाकारा Nadia Afgan ने एक इंटरव्यू में अदाकारा yumna zaidi को ओवररेटेड कहने के नतीजे में तनकीद का निशाना बनने का इंकशाफ कर दिया। Nadia Afgan का शुमार उन बासलाहियत स्टार्स में होता है जो अपने आप खुद मनवाते हैं। वो दिल की बहुत साफ हैं और जो उन्हें ठीक लगता है वही कहने की आदी हैं। ड्रामा काबुली पुलाव, सुनो चंदा और काला डोरिया में अपनी बेहतरीन अदाकारी के जौहर दिखाने वाली अदाकारा Nadia Afgan ने हाल ही में एक यूट्यूब इंटरव्यू शो में शिरकत की, जहाँ इन्होंने अपनी जिंदगी और अदाकारी के हवाले से बातें की। Nadia Afgan ने माजी का एक किस्सा सुनाते वक्त कहा कि मेरी अम्मी कहा करती थी कि अल्लाह जिसे इज्जत दे इसकी इज्जत करनी चाहिए। इस पर इनसे पूछा गया कि क्या आपको लगता है ऐसा है, क्योंकि सोशल मीडिया ट्रोलिंग के वक्त तो ये बात बिल्कुल बरक्स मालूम होती है। इसके जवाब में इन्होंने कहा कि मुझे ऐसा लगता था कि मैं ट्रोलिंग से महफूज हूँ क्योंकि मैं हमेशा सच कह देती हूँ। ना कभी मेरा कोई स्कैंडल बना, ना कभी मुझे लेकर कोई ऐसी बात हुई। मगर गुज़िश्ता एक इंटरव्यू में मेरे कुछ कहने के बाद से मुझे बदतरीन सोशल मीडिया ट्रोलिंग का सामना करना पड़ा। इनका कहना था कि मैं जानती हूँ कि किसी बात पर रद्द अमल का आना फितरी है, मगर मेरे साथ जिंदगी में कभी इस कदर बदतमीजी नहीं की गई, ना ही मुझे गाली दी गई। मैं समझती हूँ कि सबकी अपनी अपनी राय है, मगर बुरे अल्फाज का इस्तेमाल, यहाँ तक कि बद्दुआएं देना और गाली देना, मैं ऐसी तवक्को नहीं कर रही थी। मुझे बेहद दुख पहुंचा और बुरा लगा। मजीद इनका कहना था कि पच्चीस साल काम से मकबूलियत हासिल करने के बाद अचानक लोगों का बदलता रवैया देखना तकलीफ का बायस बना। मैं इनका जवाब दे सकती थी, मगर मैंने खामोशी को तरजीह दी। फिर लोगों की तवज्जो खुद ही दूसरी तरफ मुड़ गई। अदाकारा ने अपनी गुफ्तगू जारी रखते हुए लोगों से अपील की कि अगर इन्हें किसी से इख्तिलाफ है तो ये ठीक है, इख्तिलाफ करें, खुदारा तहजीब का दामन हाथ से न छोड़ें, क्योंकि कल को ये सब अगर आपके साथ होगा तो आपको भी बुरा लगेगा। वाज़ेह रहे कि Nadia Afgan ने एक इंटरव्यू में yumna zaidi को ओवररेटेड अदाकारा कहा था, जिसके बाद सोशल मीडिया सार्फिन और yumna zaidi के मद्दाह इनसे नाराज होकर तनकीद का निशाना बनाते नजर आए थे।